विल्कम डियर स्टुएंट्स इंजिया टेक फेमिली में आपका फिर से स्वागत और मैं रहुल और आज की वीडियो के अंदर हम बात करेंगे अमस 2018 के रिजल्ट के बारे में तो मैं आपको इनफोर्म कर दू कि की एमस 2018 का result हो चुका है 2018 John 2018 को मारा इसका result declare हो चुका है तो दो आज की वीडियो के अंदर हम इसके बारे में कुछ importance से बात करेंगे कि ने Southwest क donne…. बात के यह और इसकी जो लि emerged मारे में आपको बता दूँगा इसकी तरहां किस तरीके से अपने वो रिजल्ट है वो डाउनलोड कर सकते हैं तो सबसे पहले मैं इन्फोर्मेशन दे दू कि AIMS 2018 को जो मारा रिजल्ट आया है उसके अंदर जो इन्होंने जो में एक्जाम हुआ था 26 और 27 मही तो उसका रिजल्ट आया है मोक राउंड फस्ट जो राउंड शीट आलोटमेट ओनलाइन कांशलिंग तो उसका रिजल्ट आया है तो टोटल नंबर ओकेंड इसलिबल फर दिमोक राउंड फस्ट इन्ट आलोटमेट आउनलोड कांशलिंग फोर तामस एक्चुल नंबर ओव सीट इसके अंदर उनके स्टूर्टमेट आउनलोड कांशलिंग फोर एक्चुल नंबर ओव सीट से जादा आया है क्योंकि जितने हमारे सीट उससे ज्यादा स्टूरंट का रजल्ट आप आया है तो इसके अंदर उनके स्टूर्टमेट के परसेंटेल माक्स होएंगे कट ओफ जिन्होंने कॉलिफाइ किया है उन उन स्टूर्टमेट को यहां पर सीट मिलेगी इसके बाद यहां पर इनोंने दिखाया है कि अपर फिस्ट राउंड शीट आलोटमेट ऑनलाइन कांसलिंग के अंदर तो अगर आपको अपना रिजल्ट देखना है और डाउनलोड करना है तो आपको क्या करना होगा यह आपको साइट है इस साइट पर आपको जाना है उस 69 MBBS 2018 result तो वहां पर आपको 69 है उस result में वहां पर आपको दो लिस्ट मिलेगी तो दोनों लिस्ट आपको download करनी होगी ठीक है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा कि आपको यहां पर दो option मिल जाएंगे कि आप उनी विहीं सीट डांपलोड करने वाली तो एकक शीट के आंडर जो आल डिटेल्स दी होगी एक शीट के आपकी जो गरम लेंस स्वाम Big category rank तो यहां पर नहीं दिखाए और यहां पर आपको जो subject wise आपके जो marks बन रहे हैं वो इन्हों ने यहां पर दिखाए हुए है इसके बाद जो overall percentile जो आपकी overall percentile तो आपके जिन-जिन students की दिन-जिन students की जो overall percentage रहेगी तो तो वो students यहां पर इनको qualify कर रहेंगे तो यह इसके बारे में मैं आपको दिखा दूगा इनके overall percentile क्या रहेगी तो ठीक है तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि भी अमारी overall percentile तो अभी आप देख सकते हैं जो important notice है और जो यह पीदिए फोरी नाइज पीज की इसके अंदर इन इन students qualified किया उन उन students की यह पर नाम इनोंने mention किये हूए है तो यहां पर आप दे सकते हैं यूर काटिगरी के जो जो students है उनके हमारी क्या percentile cutoff है OBC की और SC और ST की हमारी क्या cutoff percentile cutoff रही है तो यह है पर प्रसेंटियल only include that include candidates legible four time total number of seats available in all the above aims तो यहां पर नोने साफ साफ मैंने किया हुए है कि जो उपर लिश्ट दी हुए है इपोर्टन नहीं है कि वो सभी सभी students qualify है यहां पर जो जिन students की नोने list दी हुए है वो four times ज्यादा है कितनी जीते हैं हमारी एंस की सीट है उनसे four times ज्यादा उन्होंने चुर्ण्स की list दी हुए है तो जो हमारी first round की जो cutoff की जो overall rank गए है उसके बार में दिखा देता हम आपको जो यूर की आपको percentile तो मैंने आपको दिखा दे थी और जो overall rank उनकी 1600 और category rank उनकी 1600 इसी तरीके से आप यहां पर सब category की आप नोट कर सकते हैं जैसे OBC के और इन सबी चीजी की information आपको जो PDF होईगी उसके last के अंदर आपको इनके information मिल जाएगी तो वह चीज आप जुरूर देखे और यहां पर नोने दिखाया है कि non qualified, non qualified तो PWD, ST के अंदर वो non qualified है किसी के अंदर भी नहीं आएंगे तो SC category की यहां इस तरीके से आप दिखाया हुए हैं तो आप में जो हमारे यहां पर है वो percential है कि भी आप अपनी percential जुरूर नोटिस करें कि अगर आप इन percentials को cross कर रहे हैं तो ही आप qualify या दरवाज आप qualify नहीं है जैसे आप 98 होगी आप यूरल की OBC, NCL की 97 और SC और ST की 93 percential होगी और ज आप देवाए दिए MOK round of seat allotment online counseling expected of June 23rd, June 2018 को हमारी next counseling का उसका result आजाएगा और जैसे ही उसका information मिलेगी मैं आपको inform कर दूँगा तो ठीके dear students आज की video के अंदर इतना ही और मैं आपको थोड़ा दिखा देता हूँ कि आपको किस तरी किस आपको दूसरी piece है वो आपको कैसे download करनी है उसकी pdf भी मैं आपको download करके दिखा देता हूँ site का link आपको description में दे दूगा वहाँ पर यहाँ पर देख सकते हैं इन्होंने दोनों list दी हुए है जो मैं आपको बता रहा था एक overall rank list और एक दूसरी हमारी role number wise जो हमारी list होगी तो यहाँ पर दोनों इन्होंने list द मिलियागी नहीं और अगर जिन students का नाम नहीं आए तो अपने उदा समत हो क्योंकि इसकी दूसरी list आएगी तो उसके बारे में भी आपका नाम आ सकता है तो ठीक है dear students मेरे तरफ से आप सभी को all the best और उसके तो आप मेरे चैनल को subscribe कर लेना like करना और share और comment जरूर करना ताक कोँ अबड़ी नहीं आपको जल डिसके लड़ी तो ठीक है तो जहिए तो तीक है the students